सियोल मीडिया रिपोर्टों के अनुसार विश्व स्तर पर लोकप्रिय के-पॉप बैंड BTS के सदस्य सुगा पर शराब के नशे में इलेक्ट्रिक स्कूटर चलाने के लिए 15 मिलियन का जुर्माना लगाया गया है। 31 वर्षीय रैपर, जिसका असली नाम मिन यूनगी है, पर अगस्त में आरोप लगाया गया था जब पुलिस ने पाया कि वह नशे में था और सियोल में अपने आवास के पास अपने स्कूटर से गिरने के बाद खड़े होने का प्रयास कर रहा था। जैसा कि अधिकारियों ने पुष्टि की है, उनके रक्त में अल्कोहल की मात्रा 0.227% बताई गई है, जो दक्षिण कोरिया की कानूनी सीमा 0.08% से काफ़ी अधिक है। सुगा ने इस घटना के लिए अपनी जिम्मेदारी स्वीकार करते हुए सार्वजनिक माफी जारी की। उन्होंने कहा कि
मुझे लगा कि गाड़ी चलाने के लिए दूरी काफ़ी कम थी, लेकिन मैं भूल गया कि नशे में इलेक्ट्रिक स्कूटर चलाना अभी भी गैरकानूनी है। हालांकि किसी को चोट नहीं पहुंची और किसी संपत्ति को नुकसान नहीं पहुंचा। मैं अपने कार्यों की पूरी जिम्मेदारी लेता हूं। मैं उन लोगों से ईमानदारी से माफ़ी मांगता हूं जो मेरी लापरवाही से प्रभावित हुए हैं।
अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो अभी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं आर्मी।